राधे राधे दोस्तों, स्वागत है आपका Nisha ji के kitchen में। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही tasty सी मिठाई। तो देखिए, इसके लिए मैंने 300 ग्राम paneer लिया है, जिसे मैंने कद्दूकस कर लिया है अच्छे से बारीक वाली साइड, और इसमें मिलाएँगे पिसी हुई चीनी पाँच से छः चम्मच। मीठा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। बहुत ही tasty मिठाई है दोस्तों और झटपट से बन जाती है। इसके लिए हमें कोई गैस जलाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो देखिए, अब मिलाएँगे इसमें मिल्क पाउडर। तो एक कटोरी से थोड़ा सा कम मिल्क पाउडर है, कम से कम छः से सात चम्मच। तो ये भी मिला देंगे इसमें। चीनी में थोड़ी सी इलायची मिला दीजिए जब चीनी को पीसे, दो से तीन इलायची फ्लेवर के लिए। तो देखिए, सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हाथों से। ये देखिए, बहुत ही जल्दी बन जाती है, किसी भी त्यौहार में आप इसे बना सकते हैं। तो देखिए, अब हम इसके, देखिए कितनी अच्छी दानेदार बनी है बिल्कुल। इसे आप किसी बॉक्स में डालकर इसका मिल्क केक भी जमा सकते हैं। तो मैं ऐसे ladu बना रही हूँ इसके छोटे-छोटे। आप अपने हिसाब से, अपनी पसंद से जैसे चाहें इसे बना सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से छोटे-छोटे ladu बना लेंगे इसके। ये देखिए, इसी तरह से। तो देखिए, सारे मिक्सचर के ladu बनाकर हमने तैयार कर लिए हैं। देखिए कितने दानेदार बने हैं, कितने अच्छे लग रहे हैं। तो ऊपर से मैं फूड कलर से इसे डेकोरेट कर रही हूँ। तो आप चाहें तो इसे पिस्ता से, ड्राई फ्रूट से या केसर से भी सजा सकते हैं, जैसा आप चाहें। ये देखिए, देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं देखने में, कितने सुंदर लग रहे हैं और खाने में तो बहुत ही ज़्यादा tasty हैं दोस्तों। तो आप ज़रूर करना ये ट्राई ये रेसिपी। ये देखिए कितने दानेदार बने हैं। ये देखिए कितने अच्छा टेक्सचर आया है इसका। तो चलिए, मेरी रेसिपी अगर आप, आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगती है दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए बहुत ही tasty मिठाई बनी है। तो चलिए मिलते हैं कल एक नई रेसिपी के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।